गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा, आज हम लोग class 10th का चैप्टर नंबर 15 पढ़ने जा रहे हैं। ये गज़ल है। इसके अलावा इस बुक में जितने भी चैप्टर थे, 19 तक चैप्टर थे, सारे अपलोड किए जा चुके हैं, क्योंकि यह चैप्टर आपका नहीं आ रहा था इसलिए मैंने नहीं बनाया था, क्योंकि अब यहाँ तक चैप्टर कंप्लीट हो गए तो इस बुक को कंप्लीट करने के लिए मैं ये सारे चैप्टर अपलोड कर रही हूँ, ठीक है। तो अब कहने का मतलब ये है कि आप लोग प्लेलिस्ट का सही से इस्तेमाल करें तो आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। 19 तक सारे चैप्टर अपलोड हैं। अब जो आज हम चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर 15 है और ये एक गज़ल है, ठीक है। गज़ल में क्या होता है आप सब जानते हैं कि इसमें रदीफ़ है ना, काफिया, ठीक है, मतला और मक्ता होता है, है ना। अब मुझे ये बताइए कि मक्ता, मतला, है ना, रदीफ़, काफिया किसे कहा जाता है? तो देखिए, मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन कर दूं कि जो लफ्ज़ बार बार सेम रहते हैं उनको कहा जाता है रदीफ़, ठीक है। जैसे कि की, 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 ये जो है ये सब क्या है, रदीफ़ है, ठीक है। रदीफ़ से पहले आने वाले लफ्ज़ जो हैं वो काफिया कहलाते हैं, जैसे कि यहाँ पे रा है, ये एक जैसे होते हैं, जैसे खबर, घर, सफ़र, इधर, है ना, कर, असर, भर, तो इसमें सब में लास्ट में रा आ रहा है, ठीक है। इसके बाद इसी को हम लोग क्या कहते हैं, रदीफ और काफिया। क्लियर है यहाँ तक? अब हम बात करते हैं मतला की, ठीक है। तो मतला किसे कहते हैं? गज़ल का पहला शेर, ठीक है, जिसमें क्या होता है, हम रदीफ और हम काफिया होता है। ये क्या कहलाता है, मतला कहलाता है। इसमें देखिए दोनों मिसरों में हम रदीफ हम काफिया होगा, जबकि अगर आप देखें तो यहाँ पे रदीफ और काफिया नहीं है, इस तरफ है, क्योंकि पहले और दूसरे में दोनों में होता है, उसके बाद फिर चौथा, छठा, आठवां ऐसे चलता है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं कि इसकी लास्ट का जो बचता है आपका मक्ता, तो मक्ते में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। अब हम इसे पढ़ना शुरू करते हैं। तो वीडियो का पैटर्न सेम रहेगा, पहले हम लोग गज़ल को अच्छे से डिस्कस कर लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को लिख के देखेंगे, ठीक है। बीच में मैं आपको इसकी तशरीह भी दिखा दूंगी लिखकर कि अगर आपको कभी लिखने की ज़रूरत पड़े तो आप लोग लिख सकते हैं। मेरे गम की उन्हें किसने खबर की, गई क्यों घर से बाहर बात घर की। तो अब आपको पता होना चाहिए कि गज़ल का हर शेर अपने आप में मुकम्मल इकाई होता है, है ना। तो गज़ल में इस शेर में शायर कुछ और बात कर सकता है, इसमें कुछ और बात कर सकता है, यहाँ पे कुछ और बात कह सकता है, ठीक है। तो पहले शेर में जो शायर है वो क्या कह रहा है, मेरे गम की, यानी मुझे जो तकलीफ़ है, मुझे जो गम है, उसकी खबर उन्हें किसने दी? यहाँ पे उन्हें पे मुराद जो है वो किसको है? महबूब को है है ना? यानी मैं तकलीफ़ में हूँ, मेरे महबूब को ये बात किसने बताई? हम्म? क्यों? क्योंकि मैं तो घर में हूँ, है ना? और मेरा जो गम है वो घर तक ही महदूद है तो घर से ये बात जो है ये बाहर गई कैसे, है ना? किसने उन्हें जाके खबर दी कि भाई मैं जो हूँ गम में मुब्तला हूँ? ठीक है, ये जो गज़ल है बहुत सामने की है, इसमें कोई डीप मतलब, कोई गहराई का मतलब नहीं है। जो चीज़ सामने दिख रही है वही इसका मतलब है। चलिए आगे देखते हैं। लिखता है लिखते हैं, घुटता जाता है दम, रुखसत हुआ कौन, ये दुनिया गर्द है किसके सफ़र की। देखिए, जब कोई सफ़र पे निकलता है, कोई चल रहा होता है तो क्या होता है, धूल उड़ती है है ना? तो कहते हैं ऐसा कौन यहाँ से निकला इस दुनिया में से, ऐसा कौन चला गया ये जो धूल ही धूल हो गई है है ना? और कौन उसके जाने से, क्योंकि वो चला गया ना, रुखसत हुआ है, तो उसके जाने से हमारा दम क्यों घुट रहा है? यानी ऐसा कौन है? देखिए, हमारा कोई अजीज ही चला गया होगा, है ना? या हम ये कह सकते हैं, यहाँ पे जो बात हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है इंसानियत की, है ना? यहाँ पे बात हो रही है किसकी, कि इंसान को अब आ, किसी इंसान की कदर नहीं रही है, है ना? इंसानियत, भलाई, वो वाला कॉन्सेप्ट नहीं बचा है, इसलिए क्या हो रहा है, दम घुटता जा रहा है। ये रुखसत कौन हो गया? इंसानियत, वफादारी, सच्चाई, ईमानदारी, ये सब क्या है, ये रुखसत हो चुकी है, है ना? इसीलिए अब सिर्फ यहाँ पे धूल ही धूल बची है, ठीक है ना? क्योंकि अब लोगों में इंसानियत, वफादारी कुछ नहीं बचा, ठीक। इसी वजह से जो इस तरह के लोग हैं जिनके अंदर इंसानियत बाकी है, तो उनका दम क्या हो रहा है, घुट रहा है। क्यों? क्योंकि वो तो इंसानियत कर रहे हैं, लेकिन लोग उनके साथ क्या कर रहे हैं, बुरा सलूक कर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। ये कैसा खेल है ए चश्मे पुरफन, उधर क्यों हो गई दुनिया इधर की। अब कहते हैं कि ये कैसा खेल चल रहा है, है ना? पुरफन यानी जो जिसके अंदर हर तरह का फन भरा हुआ हो, है ना? तो अब आपको पता है ये तो एक जनरली हम लोग इस्तेमाल करते हैं, इधर की दुनिया उधर कर दी, है ना? इसका क्या मतलब है कि सारी चीज़ उल्टी हो गई है, है ना? जो चीज़ पहले थी वो अब क्या है, नहीं रही है। पहले लोग ईमानदार थे, है ना? पहले लोग एक दूसरे की तकलीफ़ को समझते थे, मदद करते थे एक दूसरे की, आज ऐसा कुछ नहीं रहा। तो कहते हैं ये कैसा खेल चल रहा है कि नज़र बचते ही, यानी एक तरह से हम कहते हैं पलक झपकते ही सारी दुनिया इधर से उधर पलट गई है, है ना? वो बहुत पुरानी बात नहीं है जब हमारे दादा नाना हुआ करते थे और सब लोग मिल के रहते थे, उसी चीज़ को यहाँ पे ये बता रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। कहते हैं हुनर सीखा ज़माना ऐब का था, यानी ज़माना जो था वो किसका था, बुराइयों से भरा था, और हमने क्या सीखा, हुनर सीखा, अच्छाई सीखी, हम्म खता की और हमने जान कर की, यानी ठीक है हम क्योंकि ऐब का ज़माना था, बुराइयों का ज़माना था, हमने हुनर सीखा, तो ये ख़ता तो थी, गलती तो थी, क्योंकि हमें भी बुराई सीखनी चाहिए, हमें भी वही कमियां सीखनी चाहिए। क्यों? क्योंकि कहते हैं ना कि जो जैसा है उसको वैसे ही करो, लेकिन ये गलत है, है ना? अगर कोई हमारे साथ बुराई कर रहा है तो हम उसके साथ बुराई नहीं कर सकते।
ठीक है, फिर उसमें और हम में फ़र्क क्या रह जाएगा? तो कहते हैं कि भाई ज़माना ऐब का था, ज़माना बुराई का था और हमने हुनर सीखा तो ख़ता थी हमारी कि हमने ऐब क्यों नहीं सीखा, हमने हुनर सीखा, ये हमारी ख़ता थी, लेकिन हमने ये ख़ता जानबूझ कर की थी। ठीक है, हम भी चाहते तो ऐब का ज़माना था, ऐब सीख सकते थे, बुराइयाँ हम भी सीख सकते थे, लेकिन हमने हुनर सीखा, हमने अच्छाई सीखी ताकि हम लोगों की मदद कर सकें। ठीक है, आगे कहते हैं, बहुत रुसवा हुए बस, ए दुआ बस, खुशामद अब नहीं होती असर की। कहते हैं, हम बहुत रुसवा हुए, रुसवा मतलब क्या होता है? बदनाम होना, है ना? हम बहुत बदनाम हुए और अपनी दुआ से कहते हैं, बस अब बहुत हो गया, अब हमारे अंदर ताकत नहीं है कि हम किसी की खुशामद करें। किसकी खुशामद करें? दुआ की खुशामद करें कि तू असर ला। ठीक है, तो ये दुआ से कहते हैं कि भाई दुआ अब तुम रहने दो, अब हमारे अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि हम तुम्हारी खुशामद करें कि तुम कबूल हो जाओ, तुम कबूल हो जाओ, है ना। पहले ही हम बहुत रुसवा हो चुके हैं, हमारे साथ लोगों ने हमें बहुत बेइज्जत किया है, है ना। हम हर मोड़ पे क्या है, रुसवा किए गए हैं, बदनाम किए गए, बेइज्जत करे गए हैं, क्योंकि हम अच्छे थे। ठीक है, आगे चलते हैं, लिखते हैं, बहुत क्यों हो ना रुसवाई हमारी, यानी इससे भी ज़्यादा हमारी रुसवाई क्यों ना हो, यही तो है कमाई उम्र भर की, यानी हमने यही सब चीज़ें ही तो कमाई हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बात पॉजिटिव सेंस में हो रही है, नेगेटिव सेंस में नहीं हो रही है, क्योंकि हमने कमाई है, यानी हमने बुराई करके नहीं कमाई है, हमने अच्छा काम किया है, है ना। लेकिन क्योंकि ज़माना बुरा है तो इसलिए हमारी अच्छाई को कोई नहीं देख रहा है, है ना। हमें अच्छा, हम अच्छा कर रहे हैं, उसके बावजूद हमें जो जवाब मिल रहा है वो किससे मिल रहा है? बुराई से मिल रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। कहते हैं, टली नातिक मुसीबत जान लेकर हमें रुखसत किया और आप सर की। ठीक है, तो आप कहते हैं कि नातिक, नातिक किसे कहते हैं? जो सामने से बोल रहा है, सुन रहा है, है ना। तो कहते हैं नातिक मुसीबत टल गई है, है ना। कैसे टली है? इतनी आसानी से नहीं टली, जान लेकर टली, यानी कि हमारी जब जान, मुसीबत ने जब हमारी जान ले ली तब वो टली है, है ना। और क्या है, हमें रुखसत करा इस दुनिया से, यानी जब हम दुनिया से निकल गए, यानी हम मर गए, तो हमारी मुसीबतें भी क्या हो गई, ख़त्म हो गई। आप भी सरक ली, सरक ली यानी खिसक लिए, चले गए। तो गर्ज यहाँ पे क्या है कि भाई जाहिर सी बात है, इंसान के मरने के बाद ही उसकी मुसीबतें ख़त्म हो सकती हैं, उससे पहले नहीं हो सकती। तो वही बात कह रहे हैं कि हमारी जान लेकर जब हम मर गए तो सारी मुसीबतें क्या हो गई, टल गई, ख़त्म हो गई, रुक गई। हमें रुखसत किया, यानी पहले हमें इस दुनिया से भेजा, फिर सारी मुसीबतें भी इस दुनिया से चली गई, क्योंकि जब हम ही नहीं हैं तो हमारी मुसीबतें कैसी रहेंगी। ठीक है, चलिए, तो ये थी एक छोटी सी आपकी गज़ल जो हमने पढ़ ली है।
इसके बाद देखिए ये आपके लफ्ज़ मायने है, चश्म मतलब होता है आँख, पुरफन यानी कि चलाकियों से भरी हुई, ठीक है, रुसवाई यानी बदनामी, ख़ता यानी कसूर, हुनर मतलब सलाहियत। उसके बाद बोलते हैं ऐब मतलब बुराई, गर्द मतलब धूल, रुखसत करना, जुदा करना, जाने की इजाज़त देना, सर की मतलब भी क्या होता है, खिसकी, दूर हो गई। नातिक कहते हैं शायर का तखल्लुस भी है और यहाँ पे मुराद है बोलने वाले से, ठीक है। अब देखिए ये आपके सवाल जवाब है और यहाँ पे आपके अशार को मुकम्मल करना है और फिर यहाँ पे जो लफ्ज़ हैं उनके जमा बनाने और यहाँ अमली काम में लिखा है गज़ल के अशार को अपनी कॉपी में लिखिए और उन्हें याद कीजिए। तो ये काम तो आप लोग खुद से करेंगे। अब एक काम करते हैं, हम लोग अशार की तशरीह देखते हैं, बाकी सारी चीज़ें आंसर शीट पे करके देखते हैं। देखिए ये आपके सारे अशार की तशरीह है, यहाँ से आप लोग खुद से लिख सकते हैं, वीडियो को पाउज़ कीजिए और लिख लीजिए अगर आपको लिखना है तो, ठीक है। और ये सब चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं, वही चीज़ें यहाँ पे भी लिखी हैं, इसके अलावा यहाँ पे भी कुछ स्पेशल नहीं लिखा है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे अशार हैं जो आप लोग देख लेंगे, लिख लेंगे, वीडियो को पाउज़ करके लिख लीजिए। अब हम बात कर लेते हैं सवाल जवाब पे। तो पहला सवाल लिखा है, गज़ल के दूसरे शेर में शायर क्या कहना चाहता है? तो देखिए गज़ल के दूसरे शेर में शायर कहना चाहता है कि कारवां के गुजरने से हर तरफ गर्द नज़र आती है, यानी कि जब एक पूरा ग्रुप गुजरता है तो क्या होता है, हर तरफ धूल ही धूल हो जाती है, है ना, कुछ नज़र नहीं आता। आज किसके रुखसत होने की वजह से दिल परेशान है और इस परेशानी के आलम में सीने हमारा क्या है, दम घुटता जाता है। तो मैंने अभी आपको बताया कि ये कौन सा ये अच्छाई और बुराई का मतलब जो अच्छाइयाँ हैं, जो नेकियाँ हैं, वो रुखसत हो रही हैं, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं, लिखते हैं गज़ल के चौथे शेर में आ, हाँ चौथे शेर में क्या सबक है, शायर से क्या सबक मिलता है? तो चौथे शेर से ये शायर नहीं शेर है, है ना। तो देखते हैं गज़ल के चौथे शेर से ये सबक मिलता है कि हमें ज़माने के साथ चलना चाहिए, दुनिया वालों की चालाकियों और मक्कारियों को समझना चाहिए, है ना। ठीक है हम अच्छे हैं, लेकिन अब इसका मतलब ये नहीं है ना कि इतने अच्छे बन के रहो कि हमेशा परेशानियों में ही मुब्तला रहो, है ना। लोगों की चालाकियाँ, मक्कारियाँ, उन चीज़ों को समझना चाहिए। अगर हमने दुनिया की चालाकियों को नहीं समझा तो ये हमारी बहुत बड़ी भूल होगी, है ना, क्योंकि सब हमें उल्लू बनाते रहेंगे और हमारा फ़ायदा उठाते रहेंगे। अगला लिखा है पांचवें शेर में किसकी खुशामद की बात कही गई है? तो पांचवें शेर में असर की खुशामद की बात की गई है कि दुआ जो है हमारी असर लाए, ठीक है। शायर के मुताबिक उसकी उम्र भर की क्या कमाई है? तो उसकी उम्र भर की कमाई क्या है? बदनामी, रुसवाई, है ना। शायर को महबूब ने मोहब्बत के बदले में क्या दी है? रुसवाई दी है, ठीक है। आगे चलते हैं, यह लिखा है गज़ल में लफ्ज़ जान दो शेरों में इस्तेमाल हुआ है, दोनों के अलग अलग मतलब लिखिए। तो देखिए यह लिखा है लफ्ज़ जान दो शेरों में इस्तेमाल किया गया है, है ना। गज़ल के चौथे शेर में लफ्ज़ जान यानी जानबूझकर इस्तेमाल किया गया है है ना? जिसका मतलब क्या होता है, जो जानबूझ के मायने में इस्तेमाल हुआ है कि मतलब मैंने ये काम जानबूझ के किया है, ठीक है? और कहते हैं कि आखिरी शेर में जान यानी ज़िंदगी के लिए इस्तेमाल किया गया है, ठीक है? चलिए आगे चलते हैं। अब यह शेर मुकम्मल करना है तो देखिए ये शेर आपको दिए गए हैं, ये वाला मिसरा आपको लिखना है और आपका जो शेर है मुकम्मल हो जाएगा, ठीक है? अब लफ्ज़ों की जमा बनाने की बात कर लें तो मुसीबत का क्या हो जाएगा? मसाइब, दुआ का क्या हो जाएगा? दुआएँ, खबर का अखबार, रुसवाई का रुसवाइयाँ, ख़ता का ख़ताएँ, ठीक है? तो इस तरह से ये वीडियो होती है आपकी कंप्लीट। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। ये सारी बुक भी अब आपकी कंप्लीट हो चुकी है। आपकी प्लेलिस्ट जाके आप इस्तेमाल करें, सारे चैप्टर आपको मिल जाएँगे, ठीक है? चलिए तो आज की वीडियो को हम ये ख़त्म करते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching.